सो हाय गाइस, हम आ गए अपना मोबाइल का होम स्क्रीन पे। अब चलेंगे trending status video बनाने के लिए, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही कमाल का है। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, तो ऐसे ही सेम वीडियो आपको कंटिन्यूली मिलते रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग Alight Motion एप्लीकेशन यहाँ से ओपन करेंगे। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे एक प्लस का ऑप्शन मिल जाता है, इसको प्लस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद से यहाँ से नाइन से नाइन सोलह का रेशियो ले लेंगे, सेवन ट्वेंटी थर्टी एफ पे ब्लैक स्क्रीन या वाइट स्क्रीन जो भी आप लेना चाहे ले सकते हैं। चलिए मैं ब्लैक स्क्रीन ले लेता हूँ यहाँ से और क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। अब जिससे आप क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होकर आ जाते हैं। यहाँ पे करना क्या है, एक फ़ोटो को ऐड करना है। तो फोटो को ऐड करने के लिए प्लस करेंगे, मीडिया पे जाएंगे दोस्तों और अपना गैलरी से उस फोटो को ऐड कर लेंगे जिस भी फोटो के ऊपर आप अपना स्टेटस वीडियो को एडिटिंग करना चाहते हैं। तो चलिए ये वाला फ़ोटो मैं ले लेता हूँ। ये वाला फ़ोटो लेने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से फिल कॉम्पोजिशन एरिया क्लिक कर देंगे, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके थर्ड वाले ऑप्शन लेके हल्का सा इसको जूम कर लेंगे ताकि एकदम परफेक्टली आपका पूरा स्क्रीन में ये अच्छा से फिट हो जाए, ठीक है। हो गया। अब यहाँ से बैक कर लेते हैं, ठीक है ना। अब आपको करना क्या है, इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से एड इफेक्ट पे जाना है और ये ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट का एक ऑप्शन मिलता है, इसको क्लिक करना है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को ले लेना है, ठीक है। अब ब्राइटनेस को हल्का सा आपको इंक्रीज करना है, हल्का सा जी प्लस सिक्स परसेंट तक करेंगे और कॉन्ट्रास्ट को उससे ज़्यादा थोड़ा करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, तो कॉन्ट्रास्ट को हम लोग टेन परसेंट तक कर देंगे, परफेक्ट है। यहाँ से हम लोग बैक कर लेते हैं, फिर से एड इफेक्ट पे जाएंगे दोस्तों, यहाँ से सर्च करेंगे आर जी बी, ठीक है। तो यहाँ से सर्च करते हैं मैं R G B colour grading के लिए और चैनल रैंप आर जी बी जो है इसको सिलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग क्लिक कर लेना है। अब चैनल रैंप आर जी बी को क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे बी वाले में वाई को सिलेक्ट कर देंगे, ठीक है। वाई को सिलेक्ट कर देंगे, अब अब आपका देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से कलर ग्रेडिंग यहाँ पे हो गया। अब यहाँ से हम लोग बैक कर लेते हैं। फिर से एक शैडो लगाना है यहाँ पे, तो शैडो लगाने के लिए प्लस करेंगे, प्लस करने के बाद यहाँ शेप वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद से दोस्तों फिर से थ्री डॉट पे हम लोग को क्लिक करना है, फिल कॉम्पोजिशन एरिया सेलेक्ट करना है, यहाँ से कलर एंड फिल पे जाके यहाँ से वाइट कलर को चूज़ करना है। उसके बाद से ये ग्रेडियंट कलर पे क्लिक करना है और इसको करना क्या है, इसको इस तरीके से नीचे रखना है और इसको इस तरीके से करके यहाँ पे ऊपर में कुछ इस तरीके से रख देना है और इसको बीचों बीच में रखेंगे दोस्तों, एकदम सामने सामने स्पीड, मतलब ये सामने सामने होना चाहिए, ठीक है। मतलब सामने क्या मतलब ये टेढ़ा नहीं होना चाहिए, मेरे कहने का मतलब ये जो है इस तरीके से टेढ़ा और इस तरीके से टेढ़ा नहीं, एकदम सीधा होना चाहिए, वो कहने का मतलब था। अब आपको यहाँ पे दो बॉक्स मिल रहा है देखने को नीचे में, ब्लैक वाला बॉक्स पे क्लिक करेंगे और इस बॉक्स पे क्लिक करके ऊपर से नीचे कर देंगे स्लाइड करके, ठीक है, परफेक्ट है। अब आपका देख सकते हैं बहुत ही अच्छा से यहाँ पे शैडो वाला इफेक्ट यहाँ पे बहुत ही क्लियरफुल आपको देखने को मिल जाता है, परफेक्ट है। अब आपको फिर से फोटो पे क्लिक करना है, यहाँ से इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाना है और यहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन एंड वार्प का एक ऑप्शन मिलता है, इसको क्लिक करना है, ठीक है। और उसके बाद से दोस्तों देखेंगे यहाँ पे एक Fractal Warp का एक ऑप्शन है, इसको सिलेक्ट करना है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, ठीक है।
अब जैसे Fractal Warp आप क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं फोटो आपका ऐसा देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब इसी पे क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे सबसे पहले पैरालेक्स का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो पैरालेक्स वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। शुरू में एक प्लस लगा देना है और एकदम फोटो के लास्ट में जाके एक प्लस लगा देना है, ठीक है। प्लस लगाने के बाद पैरालेक्स वाला ऑप्शन पे ही आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे एक्स और वाई दो ऑप्शन मिलते हैं, तो आपको वाई वाले ऑप्शन को नीचे वाले को सिलेक्ट करना है, ठीक है। और नीचे वाले सेलेक्ट करने के बाद इसको माइनस में, इसको माइनस में 2000 लेके जाना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ से माइनस में 2000 यहाँ से करते हैं परफेक्टली। तो ध्यान से देखते रहिए, तो एकदम माइनस में 2000 ही करना है, तभी आप लोग परफेक्टली समझ पाएंगे। ध्यान से देखते रहिएगा, एकदम बहुत ही यूनिक वीडियो है जिसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट ये वीडियो आप सीख जाएंगे, बहुत ही कमाल का है, ठीक है। मैं आपको एकदम ईजी वे बताता हूँ, एक एक पॉइंट इसलिए चूज़ करता हूँ ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। अब नीचे आनी है दोस्तों, यहाँ पे मैग्नीट्यूड का एक ऑप्शन मिलता है, तो मैग्नीट्यूड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसको भी आपको कम करना है, zero point zero point four five यहाँ पे, ज़ीरो पॉइंट फोर ज़ीरो यहाँ पे कर देना है, ठीक है। अब ये देखेंगे तो कुछ इस तरीके से हिल रहा है, जो बहुत ही कमाल का लगने लगा आपको। और अब नीचे आना है दोस्तों, नीचे आना है, यहाँ पे डिटेल का एक ऑप्शन मिलता है। डिटेल वाला ऑप्शन पे जाने के बाद इसको कम करना है। डिटेल में आपको कम करके zero point zero point two five कर देना है यहाँ पे, ठीक है। तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव हम लोग कर देते हैं। अब जैसे जैसे करेंगे हल्का हल्का आप क्लिक करके देखते रहेंगे दोस्तों, ठीक है। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब आपको और नीचे आनी है, यहाँ पे लुमिनिटी एक ऑप्शन मिल जाता है, तो लुमिनिटी ऑप्शन पे मिलने के बाद इसको भी आपको ज़ीरो पॉइंट सिक्स ज़ीरो इसको कर देना है यहाँ से, ठीक है, हो गया। अब ये थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पे ऑक्टा केस मिलता है एक ऑप्शन, इसको छः रहता है, तो इसको आपको सिंपल सा थोड़ा सा घटा के फाइव कर दीजिए, बस ये काम आपका हो गया। अभी इतना काम हो जाने के बाद आपको करना क्या है, एक और प्लस करना है। प्लस करने के बाद साउंड को ऐड कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं अपना साउंड को ऐड करता हूँ यहाँ पे। दोस्तों ये वाला एक साउंड मैंने ऐड किया है, इस वीडियो पे क्लिक करते हैं, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एक्सेक्ट ऑडियो कर देंगे। वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को यहाँ से हम लोग डिलीट कर लेंगे, सिंपल है। अब साउंड को क्लिक करके होल्ड रखना है, नीचे में लेके चले आना है, ठीक है। अब स्लाइड करके लास्ट में जाइए, इस फोटो पे क्लिक करना है, स्पीड पे जाना है और इसको क्लिक कर लेना है, तो आपका फोटो लास्ट तक लग गया, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कितना अच्छा इफेक्ट यहाँ पे लग रहा है, लेकिन शैडो इफेक्ट भी आपको लगाना है, तो इस पर क्लिक करते हैं और एकदम स्लाइड करके लास्ट में जाएंगे, स्पीड पे जाके इसको क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब आपका काम पूरा का पूरा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे Text लिखना है, उससे पहले आपको यहाँ पे अपना एक चैनल का लोगो लगा देनी है। तो चलिए चैनल का लोगो मैं अपना लेके आता हूँ पहले, तो प्लस करेंगे, मीडिया से जाके अपना चैनल लोगो लेके आते हैं दोस्तों, ठीक। अब देख सकते हैं ये चैनल लोगो है। अब मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके इसका पोजीशन हम लोग अच्छा से सेट कर देंगे, कहाँ पे रखना है, इसको यहाँ पे नीचे में रखना है। सपोज यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे मैं रखता हूँ, ठीक है। अब इसको भी स्लाइड करके लास्ट तक जाना है और ये स्पीड वाला ऑप्शन पे जाके इसको सिलेक्ट कर देंगे, परफेक्ट हो गया। अब यहाँ पे आपको गाना है कि तू अदा है, ठीक है ना। तो पहला गाना हमारा यहाँ तक आता है, मान लीजिए तू अदा है यहाँ तक आता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला बीट लगा देते हैं ताकि पता चले कहाँ तक आ रहा है, तू मोहब्बत, ठीक है। अब इसके बाद से जो है वो यहाँ पे है कि तू मोहब्बत, तो इतना दूर तक ये है मान लीजिए। अब तू अदा है लिखना है तो प्लस करना है, टेक्स्ट पे चले जाना है दोस्तों, और यहाँ से आपको कर, क्या करना है, अब पहले आपको लिख देना है तू अदा है, ठीक है। तो चलिए मैं लिख देता हूँ यहाँ पे तू अदा है, ध्यान से देखिए दोस्तों, परफेक्ट हो गया। अब यहाँ पे अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे जाके बीचों बीच सेलेक्ट कर लेना है, टेक्स्ट कलर पे जाके यहाँ से ब्लैक कलर को चूज़ करना है, और रोबोटो रेगुलर पे जाकर दोस्तों इस फॉन्ट को लेना है। इस फॉन्ट का लिंक आपको आसानी से डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब 18 पीटी पे जानी है और इस तरीके से करके आपको थोड़ा सा इंक्रीज कर लेना है, ठीक है। तो इसको हम लोग 36 के करीब में यहाँ पे रख देते हैं, यहाँ से ओके करते हैं, ठीक है। तो और ये जो आप जब भी आप टेक्स्ट लिखेंगे तो ये जो है इसको आप पूरा का पूरा इस तरीके से करके बढ़ा कर रखेंगे, इतना बढ़ा लेंगे, ठीक है, बढ़ा कर रखेंगे। यहाँ से इसको ओके कर देते हैं। ओके कर लेने के बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाएंगे और इसको नीचे में यहाँ पे लाके यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे परफेक्टली यहाँ पे, ठीक है। इसको अच्छा से एडजस्टमेंट हम लोग को कर लेनी है यहाँ पे। इसके बाद से करना क्या है, बॉर्डर एंड साइडों पे जाना है और इस तरीके से स्ट्रोक को आपको ऑन करना है, और स्ट्रोक को ऑन करने के बाद यहाँ से सिंपल सा 0.5 ही सिलेक्ट रखेंगे, ठीक है। पहला टेक्स्ट कहाँ तक है तो यहाँ तक है, बाकी पार्ट को हम लोग को कट कर लेना है यहाँ से, देख सकते हैं ऐसे। अब ये हो जाने के बाद आपको करना है क्या, टेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ से इस इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाना है, और ऐड इफेक्ट पे जाने के बाद यहाँ से सर्च करना है आपको, टेक्स्ट का एक ऑप्शन मिल जाता है दोस्तों। तो ये टेक्स्ट वाला ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना होगा, टेक्स्ट पे जाएंगे और यहाँ से देख सकते हैं टेक्स्ट स्पेसिंग का एक ऑप्शन है, टेक्स्ट स्पेसिंग पे जाएंगे सॉरी, और स्टैंडर्ड सेटिंग पे आ जाएंगे, ठीक है। टेक्स्ट स्पेसिंग जैसे आप क्लिक किए हैं, टेक्स्ट का शुरू में रहेंगे एक प्लस लगाएंगे, ठीक है, और थोड़ा सा आगे बढ़ के यहाँ पे एक और प्लस लगाएंगे, परफेक्ट है। अब जो टेक्स्ट का शुरू में जो प्लस लगाया है इसको आपको इंक्रीज करना है इस तरीके से करके, ठीक है। तो देख सकते हैं ये दो लाइन में नहीं होना चाहिए, एक ही लाइन में होना चाहिए, उतना आपको बढ़ाना है। देख सकते हैं यहाँ से दो लाइन हो जा रहा है, तो जहाँ से दो लाइन हो रहा है यहाँ से मतलब 71 के बाद मेरा दो लाइन हो जा रहा है, तो अब मुझे एक ही लाइन रखना है, तो इतना ही दूर तक हम लोग रखेंगे, ठीक है, परफेक्ट है, ये हो गया। अब इन दोनों के बीच में आपको कर्व लगाना है, तो कर्व वाला ऑप्शन पे जाके इसको आपको खींच के इधर कर देनी है और इस साइड ये वाला जो खींच के एकदम पूरा ऊपर में कोना में सटा देनी है, ठीक है। अब ये एक इफेक्ट यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही क्लियरफुल यहाँ पे लग गया आपका, हो गया। अब यहाँ से बैक करते हैं, फिर से टेक्स्ट पे जाएंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाएंगे और यहाँ से आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है। यहाँ से एक ऑप्शन मिल जाता है ऑक्सीलेट का, तो ऑक्सीलेट वाला ऑप्शन चूज़ करना है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग ले लेनी है, ठीक है। अब स्टैंडर्ड सेटिंग ले लिए तो ऑक्सीलेट को ऑन करना है। सबसे पहले ये एंगल जो है 45 डिग्री रहता है, इसको 90 डिग्री कर देना है यहाँ से, ठीक है। तो चलिए यहाँ से मैं 90 डिग्री कर देता हूँ पहले, एकदम परफेक्टली 90 डिग्री ही रखना है दोस्तों, तभी आपको ये बहुत ही अच्छा लगेगा। जैसा आपने स्टार्टिंग में वीडियो देखा था तो परफेक्टली वही वीडियो है। यहाँ से 90 हो गया। फ्रीक्वेंसी पे क्लिक करना है दोस्तों। फ्रीक्वेंसी पे क्लिक करने के बाद ये दो बाय डिफ़ॉल्ट रखता है, रहता है, तो इसको आपको कम करके इसको आपको 0.50 रखना है, ठीक है। मैग्नीट्यूड पे क्लिक करना है, इसको आपको 15 कर देनी है, ठीक है, 15 परफेक्टली 15 करना है। अभी अगर Text थोड़ा सा देखेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है, हल्का हल्का हिलने लगा, बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब यहीं से बैक करते हैं, फिर से इफेक्ट पे, ऐड इफेक्ट पे जाएंगे, फिर से मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाकर दोस्तों रैंडम जीटर का एक ऑप्शन मिलता है, इसको क्लिक करना है, स्टैंडर्ड सेटिंग को ले लेनी है, ठीक है। अब आपको करना क्या है, रैंडम जीटर को ऑन करना है। एंगल जो है, एंगल को आपको ये 45 डिग्री है तो इसको हम लोग को यहाँ से जीरो कर देनी है, ठीक है। फ्रिक्वेंसी पे क्लिक करना है, फ्रिक्वेंसी पे क्लिक करने के बाद इसको थोड़ा सा कम करनी है, ठीक है। तो इसको 20 के करीब में हम लोग रख देते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से 20 के करीब हम लोग रखेंगे और यहाँ से एक बार और प्ले करके देखेंगे आपको दिखाने के लिए, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा हिल रहा है तो इसको 20 ही रखेंगे। मैग्नीट्यूड पे आएंगे, मैग्नीट्यूड पे आके इसको हम लोग यहाँ से 10 रखेंगे दोस्तों, मैग्नीट्यूड पे आके 10 रखेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कितना हैवी आपका वीडियो बन के रेडी हो गया। अब आपका जो है पूरा का पूरा Text कंप्लीट हो गया है। एक बार मैं वीडियो प्ले करूँ तो देखिए कितना आराम से वीडियो बन रहा है और ऊपर वाला आपका फ़ोटो भी देखेंगे तो बहुत ही यूनिक लग रहा है देखने में। तो ये आपका पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट वर्ड जो भी लिखना है इस पर क्लिक करना है, यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद ये नेक्स्ट, अ, यहाँ पे आ जाना है और यहीं पे आके आपको एक बार पेस्ट कर देना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद तू अदा है तू मोहब्बत, यहाँ से एडिट Text पे जाएंगे और यहाँ पे सिर्फ लिख देना है तू मोहब्बत, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैं मोहब्बत लिख देता हूँ। तो ये दूसरा वर्ड मेरा जो है, आप मतलब वर्डिंग, वर्डिंग देखेंगे कहाँ तक है, उसके बाद से आप अपना लिखते रहेंगे परफेक्टली, वर्ड सुनेंगे और लिखेंगे, ठीक है। और लिखने के बाद दोस्तों स्पीड से आप इसको बढ़ाएंगे घटाएंगे, अगर ज़्यादा बड़ा हो या ज़्यादा छोटा हो, ठीक है। तो देख सकते हैं कितना इफेक्ट अच्छा लग रहा है यहाँ पे। उम्मीद है बहुत ही क्लियरफुल आसानी से सीख गए होंगे, समझ गए होंगे इस वीडियो को बनाने के लिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में भी शेयर करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all. इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाला ऑप्शन पे जाएंगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे तो वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा।